उज्जैन की वन विभाग की टीम ने इंदौर रोड से ताजी बबूल की लकड़ी पकड़ी। मुखबिर की सूचना पर ग्राम राड़ाबड़ से लगभग 50 से 60 कुंटल अवैध रूप से भरकर ताजी कटी बबूल की लकड़ी को अवैध रूप से इंदौर परिवहन करते हुए पकड़ा गया। वहीं वन अधिकारी पर वाहन मालिक ने रुपए मांगने का आरोप भी लगाया। उज्जैन के वन विभाग महीनों में एकाधी लकड़ी की गाड़ी को पकड़कर वाहवाही लूटता तो कई बार देखा गया है। इस बार वन विभाग वाहवाही से क्यों बच रहा है? या हो सकता है कि इसमें लकड़ी मालिक से साठ गांठ की जा रही हो। इस बार भी वन विभाग ने एक बबूल की गाड़ी मुखबिर की सूचना पर ग्राम राड़ाबड़ से अवैध रूप से भरकर जाती हुई पकड़ी। इस दौरान वन विभाग के चार सदस्यों की टीम ने रोककर पूछताछ की। वाहन चालक ने ग्राम राड़ाबड़ से इंदौर लकड़ी का परिवहन करना बताया। 407 वाहन में ताजी कटी बबूल की लकड़ी लगभग 50 से 60 कुंटल को अवैध रूप से इंदौर परिवहन के दौरान पकड़ा गया। वहीं वाहन मालिक मीडिया के कैमरे के सामने नहीं आया। वन आरक्षक उच्च अधिकारी के निर्देशन में वहीं कार्य करते दिखाई दिए। उज्जैन जिला वन अधिकारी किरण बिसेन ने मीडिया को जानकारी देने से मना कर दिया। किरण बिसेन ने तो कहा कि ये तो हमारी रोज की कार्यवाही है, इसमें हम कुछ नहीं कहेंगे। इससे पहले भी वन विभाग के कर्मचारियों ने गाड़ी तो पकड़ी, लेकिन जुर्माने के नाम पर सेटिंग कर छोड़ दिया, जबकि अवैध परिवहन पर शासन ने राजसात करने के निर्देश दिए हैं। लेकिन आज तक वन विभाग के जिलाधिकारी ने एक भी वाहन राजसात की जानकारी मीडिया को नहीं दी। उज्जैन से विजेंद्र यादव की रिपोर्ट।